हेलो स्टूडेंट, आज हम Trihydric अल्कोहल का थर्ड लेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें उसकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ हम देख रहे थे, जिसमें हम लास्ट जो एक्स रिएक्शन देखी थी वो कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ जो रिएक्शंस होती हैं वह देखी थी। उसी के नेक्स्ट में आज हम देखते हैं कि एसिटाइलेशन रिएक्शंस क्या होती हैं, means reaction with acetyl chloride और एसिटिक एनहाइड्राइड। जब रिएक्शन कराई जाती है तो उसका एस्टर का फॉर्मेशन होता है ग्लिसरॉल के। तो ओ एच ग्रुप में ओ एच बॉन्ड के ब्रेक के टूटने वाली रिएक्शन है ये, जिसमें हम देखते हैं कि जब ग्लिसरॉल का एसिटाइलेशन कराया जाता है एसिटाइल क्लोराइड या एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ उसको ट्रीट किया जाता है तो ट्राई एसीटेट मीन्स एस्टर का फॉर्मेशन होता है। तो जितने ओ एच ग्रुप होंगे उतने ही एस्टर का फॉर्मेशन होगा। तो यहाँ हम देखते हैं ग्लिसरॉल में तीन ओ एच ग्रुप हैं, तो tri acetate glycerol tri acetate का फॉर्मेशन होता है। ये रिएक्शन एसिटाइलेशन रिएक्शंस कहलाती है क्योंकि एस्टर का फॉर्मेशन हो रहा है। एक रिएक्शन और हमने देखी थी जिसमें अल्कोहल की क्रिया एसिड के साथ कराते हैं तो उसमें भी एस्टर का फॉर्मेशन हो रहा था, तो वो रिएक्शन भी एसिटाइलेशन रिएक्शंस कहलाती है। नेक्स्ट रिएक्शन है oxidation reaction, means oxidising agent द्वारा ऑक्सीडेशन करने पे क्या-क्या चेंजेस होते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं ओ एच ग्रुप का जब ऑक्सीडेशन किया जाता है तो एल्डिहाइड या कीटोन और फर्दर ऑक्सीडेशन किया जाता है तो एसिड का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ग्लिसरॉल में दो प्राइमरी अल्कोहल ग्रुप हैं और एक सेकेंडरी अल्कोहल ग्रुप है, तो दोनों ही ऑक्सीडाइज हो जाते हैं जैसा कि हम जानते हैं। तो डिफरेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेने पे डिफरेंट प्रोडक्ट जो है वह प्राप्त होते हैं। तो यहाँ हम देखते हैं पहला ऑक्सीडेशन जिसमें C H two O H, C H O H, C H two O H glycerol है, जिसमें अगर ऑक्सीडेशन ब्रोमीन और सोडियम हाइपोब्रोमाइड अथवा फेंटोन अभिकर्मक के साथ अगर ऑक्सीडेशन कराया जाता है, फेंटोन अभिकर्मक होता है फेरस सल्फेट और हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का मिश्रण जो होता है वो फेंटोन अभिकर्मक कहलाता है।
तो यहाँ पे जब ग्लोस ग्लिसरीन ग्लिस हाँ ग्लिसरीन या ग्लिसरॉल उसका ऑक्सीडेशन जब सोडियम हाइपोब्रोमाइड और व ब्रोमीन और फेंटोन रिएजेंट के साथ अगर करके ऑक्सीडेशन कराया जाता है तो ग्लिसरेल्डिहाइड और डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन जो है वह बनते हैं। इसी डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन और ग्लिसरेल्डिहाइड मीन्स पहला ऑक्सीडेशन जिसमें हम कह सकते हैं कि एक तरफ ग्लिसरेल्डिहाइड बन रहा है, मीन्स प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप का ऑक्सीडेशन हो रहा है जिससे ग्लिसरेल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो रहा है। दूसरी तरफ ऑक्सीडेशन जिसमें हम कह सकते हैं कि सेकेंडरी अल्कोहल का अल्कोहलिक ग्रुप है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है जिससे कीटो में वह कन्वर्ट हो रहा है। तो प्राइमरी एल्डिहाइड में कन्वर्ट होता है और सेकेंडरी कीटो में कन्वर्ट होता है। तो एक तरफ प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप ऑक्सीडाइज हो रहा है जिससे ग्लिसरेल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो रहा है, दूसरी तरफ सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप का ऑक्सीडेशन हो रहा है जिससे डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन का फॉर्मेशन हो रहा है। इन दोनों कंपाउंड्स को जब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर क्षार की उपस्थिति में कंडेंस किया जाता है, संघनित किया जाता है, तो फ्रक्टोज का फॉर्मेशन होता है। इसी प्रकार से अगर और ऑक्सीडेशन नाइट्रिक एसिड के द्वारा करवाते हैं अपन, नाइट्रेटिंग रिएजेंट, ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट जो होते हैं, जो सिंपल जैसे हम कहते हैं नाइट्रिक एसिड है, के एम एन ओ फोर है, इस प्रकार से और जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम कहें कि डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ अगर ऑक्सीडेशन कराया जाता है ग्लिसरल्डिहाइड का, तो C H O group aldehyde group है वह ऑक्सीडाइज हो जाता है एसिड में, तो उससे ग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। फर्दर उसका ऑक्सीडेशन कराया जाता है तो प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप ऑक्सीडाइज होकर के, पहला प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप तो ऑक्सीडाइज हो गया है, दूसरा जो प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप है वह ऑक्सीडाइज होकर के टार्ट्रोनिक एसिड का फॉर्मेशन करता है। इसी प्रकार से जो टार्ट्रोनिक एसिड बना है उसका फर्दर ऑक्सीडेशन किया जाता है, तो पहले टार्ट्रोनिक एसिड तक दोनों का ओ प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप का ऑक्सीडेशन होके एसिड का फॉर्मेशन होता है, और फर्दर ऑक्सीडेशन करेंगे तो सेकेंडरी अल्कोहलिक ग्रुप जो है वह ऑक्सीडाइज हो जाता है, जिससे मीजो ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे हम देखते हैं डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन जो है उसका भी अगर फर्दर ऑक्सीडेशन किया जाता है तो मीजो ऑक्सैलिक एसिड का ही फॉर्मेशन होता है। तो मीजो ऑक्सैलिक एसिड का फर्दर ऑक्सीडेशन अगर के एम एन ओ फोर द्वारा कराते हैं तो मुख्य उत्पाद जो है वह ऑक्सिलिक एसिड बनता है। उसका फर्दर ऑक्सीडेशन कर दिया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ हमने देखा कि डिफरेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेने पर, नाइट्रिक एसिड लेने पर अलग प्रोडक्ट बनता है ऑक्सीडेशन करने पे, के एम एन ओ फोर द्वारा ऑक्सीडेशन करने पे अलग प्रोडक्ट बनता है, ब्रोमीन और सोडियम हाइपो ब्रोमाइड या फेंटोन अभिकर्मक के द्वारा ऑक्सीडेशन करने पे अलग प्रोडक्ट बनते हैं। तो डिफरेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पे डिफरेंट प्रोडक्ट बनता है। इसी प्रकार से ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अगर बिस्मथ नाइट्रेट लिया जाता है तो ग्लिसरॉल मीजो ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। ये तो थी ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। इसी में नेक्स्ट रिएक्शन है dehydration reaction, means removal of water molecule, जिसमें हम पहले भी देख चुके हैं डिहाइड्रेटिंग रिएजेंट जो होते हैं वह सिंपलेस्ट जो है वह concentrated H two S O four, phosphorus pentaoxide, aluminium oxide वगैरह होते हैं। इसके अतिरिक्त इसमें हाई पोटेशियम हाइड्रोजन सल्फेट भी होता है। तो डिहाइड्रेशन करने पे एक्रोलिन का फॉर्मेशन होता है, जिसमें O H group opposite direction में रखते हैं। मीन्स राइट साइड में पहला ओ एच राइट में है, दूसरा लेफ्ट में और तीसरा राइट में होता है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि दो वाटर मॉलिक्यूल जो है वह निकल रहे हैं। तो रेस्ट पार्ट जो बचेगा वो आपका C H two double bond C C O H और एच, एलिन, जो कि अनस्टेबल कंपाउंड होता है, जो रीअरेंज होकर के एक्रोलिन बनाता है, मतलब C H two double bond C H और सी एच ओ, एक्रोलिन, जिसकी तीव्र स्मेल होती है, जो ग्लिसरॉल के परीक्षण में, टेस्ट में इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट रिएक्शन है, नेक्स्ट और लास्ट रिएक्शन है फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन जो किया जाता है वो बैक्टीरिया की प्रेजेंस में किया जाता है। तो ग्लिसरॉल के किण्वन से कई प्रकार के यौगिक का निर्माण होता है, जैसे propionic acid, succinic acid, N butanol, trimethylene glycol, lactic acid, butyric acid आदि प्राप्त होते हैं। परंतु अगर विशिष्ट बैक्टीरिया काम में लिया जाता है तो निश्चित प्रोडक्ट जो है वो प्राप्त होता है। जैसे बैक्टीरिया बैसिलस ब्यूटिलस से एन ब्यूटेरिक एसिड जो है वह प्राप्त होता है।
अब हम इसके यूज़ देखेंगे, ग्लिसरॉल का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। जैसा कि हम पूरी रिएक्शंस देख चुके हैं, उसमें फॉर्मिक एसिड बन रहा है, एलिक अल्कोहल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो ये ग्लिसरॉल जो है वह allyl alcohol, formic acid, oxalic acid आदि कंपाउंड के निर्माण में इसका उपयोग किया जाता है। ग्लिसरॉल ट्राइनाइट्रेट अथवा नाइट्रोग्लिसरीन, जिसमें नाइट्रिक एसिड के साथ अगर ग्लिसरॉल की क्रिया कराई जाती है तो ग्लिसरॉल ट्राइनाइट्रेट बनता है, जिसको नाइट्रोग्लिसरीन कहा जाता है, बनता है। नाइट्रोग्लिसरीन एक तेलीय द्रव्य होता है जो ठंडा करने पर क्रिस्टलाइन फॉर्म में आ जाता है। सबसे पहले इसे स्वीडिश इंजीनियर अल्फ्रेड नोबेल ने बनाया था, जिसके नाम से नोबेल पुरस्कार दिया गया है। इसी कारण से इसको नोबल ऑयल भी कहते हैं। ये विस्फोटक के रूप में काम में आता है। नाइट्रोग्लिसरीन को लकड़ी के बुरादे में सोखकर तथा ठोस अमोनियम नाइट्रेट मिला करके डायनामाइट जो विस्फोटक होता है वह बनाया जाता है। विस्फोटक जिलेटिन, नाइट्रोग्लिसरीन तथा गन कॉटन का मिश्रण होता है। तो ये सारे जो हैं वह विस्फोटक के रूप में काम में आते हैं। कार्ड्राइट, नाइट्रोग्लिसरीन, गन कॉटन और वैसलीन का मिश्रण होता है। तो ये अलग-अलग मिश्रण से अलग-अलग विस्फोटक जो है वह बनते हैं। इसी में बूट पॉलिश में काम में आता है, सौंदर्य प्रसाधन में काम में आता है, टाइपराइटर के रिबन आदि में काम में आता है, क्योंकि यह सूखता नहीं है, गीला रहे। घड़ियों में स्नेहक लुब्रिकेंट के रूप में काम में आता है। मिठाई, औषधि वह भोजन में प्रिजर्वेटिव के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। हिमीकरण रोधी के रूप में चमड़े के सामान को नम और मृदु बनाने वाले पदार्थ के रूप में, ताकि वह चमड़ा जो है वह सॉफ्ट रहे। अम्लरोधी एसिड प्रूफ सीमेंट बनाने के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो ये तो था ट्राइग्लिसराइड के संबंध में, ये ख़त्म हो गया है आपका। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम फिनॉल देखेंगे।